नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है टीटी फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर, पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। मैं आपके साथ जायसवाल सर, आप सभी का स्वागत अभिनंदन है। दोस्तों बात करेंगे MPTET varg 1 biology के, यह पार्ट नंबर तीसरा है बाय जायसवाल सर। इस पार्ट में भी हम 20 क्वेश्चंस करेंगे। इसके साथ साथ ही दो पार्ट ऑलरेडी कंप्लीट हो चुके हैं, यानी ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन का 40 क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है, जिसका आई बटन पे यहाँ पे ऑलरेडी लिंक आपको मिल जाएगा। इसके साथ साथ ही बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि सर टेस्ट सीरीज कहाँ से ज्वाइन करें, तो Pariksha App इंस्टॉल कर लेना है। Pariksha App आपको टेस्ट सीरीज ज्वाइन करने के लिए आपको एक चीज़ करना है, Pariksha App इंस्टॉल करने के साथ वर्ग एक टेस्ट सीरीज में जाएंगे, वहाँ को आपको केवल कोड यूज कर लेना है Jaiswal sir fifty, Jaiswal J A I S W A L S I R fifty. ये जायसवाल सर कोड यूज करेंगे तो आपको 40% और डिस्काउंट मिल जाएगा आपके जितने भी टेस्ट सीरीज हैं। तो I hope आप समझ गए होंगे। चलिए क्लास को कंटिन्यू करते हैं और जानते हैं टॉप 20 में से आप लोगों का फीडबैक क्या है, आप लोगों का स्कोर कितना है। जिसमें से पहला प्रश्न आप लोगों की स्क्रीन पर है। पहला प्रश्न पूछा जा रहा है कि एस्टाबुलम एक अवतल सतह है। ये पिछली क्लास का हम सभी के लिए मॉक क्वेश्चन के रूप में प्रश्न दिया गया था। बहुत सारे कमेंट्स आए हैं, बहुत बहुत धन्यवाद सभी का। तो एस्टाबुलम एक अवतल सतह है, वह किसका अवतल सतह होता है? तो आप सभी लोग जानते हैं वह होता पेल्विस की। जी हाँ, किसका होता है? पेल्विस का होता है। पेल्विस अर्थात किसे हम बोलते हैं? अस्थि की बात करते हैं, ठीक है। एस्टाबुलस जो होता है श्रेणी अस्थि अर्थात पेल्विस की अवतल सतह होती है और फीमर का शीर्ष एस्टाबुलम पर श्रेणी अस्थि में मिलता है, जिससे श्रेणी संधि बनती है, हिप ज्वाइंट बनता है, ठीक है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए बात करते हैं दूसरे प्रश्न की। मुकुलन की क्रिया कब होती है? जीवाणु में, ईस्ट में, विषाणु में या माइकोप्लाज्मा में होती है? तो आप सभी लोग जानते हैं, ज्ञानी सर्व व्याख्याता लोग हैं, भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं कि मुकुलन की जो क्रिया होती है वह किस पर होती है दोस्तों? वह आपकी ईस्ट में होती है। मुकुलन जो होता है अलैंगिक जनन का एक प्रकार है, जिसमें एक जीव दूसरे जीव पर वृद्धि करता है, नया जीव वृद्धि करते हुए जनक जीव से जुड़ा रहता है तथा परिपक्व होने पर उसे अलग हो जाता है। तो हमारा ईस्ट की बात करते हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, नील हरित शैवाल होते हैं, आपके प्रोकैरियोटिक होते हैं, यूकैरियोटिक होते हैं, एक बीजपत्री होते हैं या द्विबीजपत्री होते हैं। तो नील हरित जो शैवाल होते हैं वह किस प्रकार के होते हैं? हम सभी लोग जानते हैं वह प्रोकैरियोटिक होते हैं। नीले हरे जीवाणुओं के लिए पहले नीले हरित शब्द का प्रयोग किया जाता था, किंतु अब इन्हें साइनोबैक्टीरिया के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। यह प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं के एक समूह को प्रदर्शित करता है जो प्रकाश संश्लेषण हेतु पर्णहरिम का उपयोग करती है। तो नील हरित शैवाल प्रोकैरियोटिक होते हैं।
इसके बाद अगला प्रश्न है, शांत घाटी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? केरल, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़ या हैदराबाद की बात कर रहे हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं शांत घाटी जो राष्ट्रीय उद्यान है दोस्तों वह आपके केरल राज्य पर स्थित है। दक्षिण भारत की बात करेंगे, ये आपके पलक्कड़ जिले के नीलगिर पहाड़ियों में स्थित है। वनस्पति वैज्ञानिक रॉबर्ट वाइट ने इसे जो है 1847 में इस राष्ट्रीय उद्यान के क्षेत्र में ऐतिहासिक रोज ऐतिहासिक रूप में खोज की थी। किसने की थी? वैज्ञानिक रॉबर्ट वाइट ने 1847 में। इसके बाद अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मृदा कृषि हेतु सर्वोत्तम होती है? चिकनी, सिल्ट, सिल्ट तथा चिकनी मिट्टी के साथ दोमट का मिश्रण या दोमट मृदा। सभी लोग बताइए कौन सी सोल की बात की जा रही है? तो मृदा ऐसी सोल, ऐसी मृदा जो कृषि हेतु सर्वोत्तम होती है वह हमारी मृदा कहलाती है दोमट मृदा। जी हाँ दोस्तों, दोमट मिट्टी जो होती है इसमें रेत, सिल्ट तथा चिकनी मिट्टी का आपेक्षिक समसांद्रण मिश्रण होता है। दोमट मिट्टी में रेतीली मृदा की अपेक्षा पोषक पदार्थों का ह्यूमस की मात्रा अधिक होती है, इसलिए हम बात करेंगे दोमट मृदा की बात करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कैल्शियम कार्बोनेट से निर्मित होता है? देखिए कैल्शियम कार्बोनेट से क्या निर्मित होता है तो हम सभी लोग जानते हैं, क्या वह आपका रेफाइड्स है, ड्रस है, आपका सिस्टोलिथ है या ये सभी हो जाएंगे। तो दोस्तों कैल्शियम कार्बोनेट से जो निर्मित होता है वह आपका क्या निर्मित होता है? वह होता है देखिए रेफाइड्स भी होता है, ड्रस भी होता है और आपके स्टोलिथ भी होता है। तो उपरोक्त सभी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा, क्योंकि देखिए सिस्टोलिथ एक क्या होता है, वनस्पतिक शब्द है जो मोरेसी कुल के फाइकस इलास्टिका अर्थात भारतीय रबर वृक्ष तथा कुछ अन्य कुलों के पौधों की पत्तियों में विशिष्टीकृत कोशिकाओं के अंदर सेलुलोस आधात्री में अकार्बनिक पदार्थों प्राय कैल्शियम कार्बोनेट के जमाव हेतु प्रयोग किया जाता है। ठीक है, आइए बात करते हैं अगले प्रश्न। जैवपोषी पोषण जो होता है पाया जाता है परजीवों में, मृतोपजीवों में, कीट भक्षियों में या उपरोक्त सभी में पाया जाता है। तो जो आपके जैवपोषी जैवपोषी पोषण होते हैं ये किस में पाया जाता है? तो हम सभी लोग जानते हैं परजीवियों में पाया जाता है। पादप पादप जो होते हैं रोज न, रोगजनक कवक अपने पोषी की कोशिकाओं को मारने के बजाय संक्रमण प्रक्रिया के द्वारा उसकी कोशिका कोशिकाओं के साथ एक दीर्घकालिक पोषण संबंध स्थापित कर लेते हैं और ये रोगजनक जीव जैवपोषी कहलाते हैं।
तो हम किसकी बात करेंगे? परजीवी की बात कर रहे हैं। इसके बाद अगला प्रश्न, आवृत बीजों में मादा युग्मोभिद कहलाता है। भ्रूणपोष, भ्रूणकोश, भ्रूण या युग्मनज की बात करते हैं। तो आप सभी लोग जानते हैं आवृत बीजों में जो मादा युग्मकोभिद कहलाता है वह हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाता है? वह होता है भ्रूणकोश। भ्रूणकोश आवृत बीजी पादप के बीजांड में पाई जाने वाली अंडाकार एक संरचना होती है जिसमें अंड उपस्थित होता है। निषेचित अंडे के साथ यह एक बीज में विकसित हो जाती है। तो हम भ्रूणकोश की बात करते हैं। अगला है हैवर्सियन नालिक, जो नलिकाएं होती हैं वह उपस्थित होती हैं अस्थियों में, आपके उपस्थितियों में, स्नायुओं में या यकृत में होती है। लीवर की बात कर रहे हैं। देखिए हैवर्सियन जो नालिका नलिकाएं होती हैं वह किस पर उपस्थित होती हैं? तो वह आपके उपस्थितियों में उपस्थित होती हैं। जी हाँ, हैवर्स नलिका स्तनधारियों की अस्थियों का एक विशिष्ट गुण है। ये आधात्री में उपस्थित होती है तथा वाकमैन नलिका नामक अनुप्रस्थ नलिकाओं द्वारा परस्पर यह जुड़ी हुई होती है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वर्णक पुष्पन एवं अंकुरण हेतु उत्तरदायी होता है? आपका फाइटो हार्मोन, साइटोक्रोम, फाइटोक्रोम या फोटो हार्मोन की बात कर रहे हैं। तो ऐसा वर्णक जो पुष्पन एवं अंकुरण हेतु उत्तरदायी होता है वह हमारा कौन सा कहलाता है? वह कहलाता है फाइटोक्रोम। थर्ड ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। फाइटोक्रोम क्या होता है? यह एक पादप वर्णक है जो प्रकाश की अनुपस्थिति या उपस्थिति का पता लगाता है तथा दीप्त काल से संबंधित कई क्रियाओं को नियमित करता है। फॉर एग्जाम्पल बीज अंकुरण और पुष्पों में प्रारंभन। तो हम किसकी बात करेंगे? ऑप्शन नंबर फाइटोक्रोम की बात कर रहे हैं। इसके बाद अगला प्रश्न है, डाउन सिंड्रोम मंगोलिज्म की दशा में प्रत्येक कोशिका में कितने गुणसूत्र होते हैं? इक्कीसवें गुणसूत्र युग्म से एक कम, तेईसवें गुणसूत्र युग्म से कम, पच्चीसवें या सत्ताईसवें की बात करेंगे। देखिए मंगोलिज्म डाउन सिंड्रोम की दशा में प्रत्येक कोशिका में जितने गुणसूत्र होते हैं वह कहलाता है आपके सैतालीसवें की त्रिसूत्रता के कारण होता है। जी हाँ, डाउन सिंड्रोम मंगोलिज्म में प्रत्येक कोशिका में सैंतालीस गुणसूत्र होते हैं। इसका फार्मूला क्या होता है? Twenty one into two N plus one equal to forty seven. ये इसका फार्मूला होता है, त्रिसूत्रता होता है। तो इनको भी आपको नोट कर लेना है। अगला, मकड़ी निम्नलिखित में से किस वर्ग से संबंधित है? आपके रेप्टिलिया, एरिनाई, एरे, आपका एरिकनेडा की बात करेंगे या नियाप्टेरा की बात करेंगे। तो मकड़ी जो निम्नलिखित जिस वर्ग से आपसे संबंधित होती है वह वर्ग आपका कौन सा कहलाता है? सभी बताइए। जी हाँ दोस्तों, देखिए मकड़ी की बात करें तो ये एरिक एरिकनिडा की बात करेंगे। जी हाँ दोस्तों, सभी सभी हम ये जान लीजिए कि जो मकड़ी का वर्गीकरण निम्नलिखित प्रकार से होता है। एक जगत का होता है जंतु, जगत का क्या होता है? जंतु होता है। संघ में क्या होता है? संघ में आर्थ्रोपोडा होता है। उपसंघ में क्या होता है? चेली, चेली से, चेलिसेरेटा होता है। और वर्ग में क्या होता है? तो वर्ग में आपका एनेरिक्डा होता है। और अगर गण पूछा जाता है तो गण आपका एन, आपका एरेनियाई होता है। तो यहाँ पे वर्ग पूछा गया है, इसलिए आपका क्या हो जाएगा? वर्ग में एरेक्निडा की बात करेंगे, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला, पथरी अंतः पल, फल भित्ति पाई जाती है पुंज फल में, अश्लील फल में, सरस फल में या पोम फल में पाई जाती है। देखिए पथरी अंतः जो फल भित्ति होती है, फल भित्ति होती है, ये किसमें पाई जाती है? ये आपके अष्ठिल फल में पाई जाती है। ड्रुप की बात करेंगे। इसमें बाह्य मांसल भाग, बाह्य फल भित्ति या छिलका, या कह सकते हैं मध्य फल भित्ति या गूदा एक कठोर अंतः फल भित्ति फल भित्ति को घेरे रहते हैं, जिसके भीतर एक बीज होता है। और ये फल अधिकांशतः ऊर्ध्व अंडाशय वाले पुष्पों से तथा एकल अंडाशय में विकसित होते हैं। तो हम बात करेंगे अश्लील फल की बात करेंगे। अगला, मच्छर के मुखांग होते हैं स्पंजी प्रकार के, भेदन प्रकार के, काटने के प्रकार के या फाड़ने के प्रकार के होते हैं, सभी बताइएगा। जी हाँ दोस्तों, जो आपके मच्छर के मुखांग होते हैं वह आपके किस प्रकार के होते हैं? तो मच्छर के जो मुखांग होते हैं दोस्तों वह आपके भेदन प्रकार के होते हैं। जी हाँ दोस्तों, कीटों अर्थात वर्ग इंसेक्टा में विविध प्रकार के मुखांग पाए जाते हैं जो भोजन ग्रहण करने की निश्चित विधि हेतु अनुकूलित होते हैं। प्रारंभिक कीटों में चबाने वाले प्रकार के मुखांग होते हैं। यद्यपि कीटों के मुखांगों में विविध प्रकार का विशिष्टीकरण पाया जाता है। कुछ कीटों के मुखांगों भेदन तथा चूषण हेतु विशिष्टीकरण होते हैं। फॉर एग्जाम्पल मच्छर, एफिड्स दोनों इसी प्रकार के मुखांग होते हैं। मादा मच्छर जंतुओं का रक्त ग्रहण करती है, जबकि आपका एफिड्स पौधे के तरल पदार्थों को ग्रहण करते हैं। दोनों चीजें आपने समझ लिया, तो भेदन प्रकार की बात करेंगे। अगला प्रश्न है, श्वान कोशिकाएं उपस्थित होती हैं जहां तंत्रिका माइलिन आच्छाद से ढकी होती है, न्यूरिलेमा तथा माइलिन आच्छादत असतत होती है, माइलिन आच्छादत असतत होता है या न्यूरिलेमा असतत होता है।
तो हम ही सब सभी लोग जानते हैं कि जो श्वान कोशिकाएं उपस्थित होती हैं ये कहाँ पर उपस्थित होती हैं? ये आपके तंत्रिका माइलिन आच्छादन से ढकी हुई होती हैं। पहला ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। इसके साथ ही अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन आपका सुमेलित दिया गया है? जी हाँ दोस्तों, इनमें से कौन आपका सुमेलित है? आपका अमोनोटिलिज्म कीट की बात करेंगे, अमीनोटिलिज्म कछुआ की बात करेंगे, यूकरियोटिलिज्म स्तनधारी की बात करेंगे, आपके यू यूरिकोटिलिज्म की प्रोटोजोआ की बात करेंगे। तो जो आपका सुमेलित है, जो आपका राइट ऑप्शन दिया गया है, वह हमारा है यूरियोटिलिज्म स्तनधारी। देखिए, जंतुओं द्वारा यूरिया उत्सर्जन की क्रिया यूरोटिलिज्म कहलाती है, यूरेयोटिलिज्म कहलाती है। जिन जंतुओं में यह क्रिया होती है उन्हें जो है यूरिया उत्सर्जी कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल केचुआ, उपस्थित मछली, वयस्क उभयचर, कई प्रकार के समुद्री सरीसृप और स्तनधारी। इसके बाद हम बात करेंगे अगले प्रश्न की। निम्नलिखित में से किसमें बीज फल के भीतर नहीं पाए जाते हैं? जी हाँ, ऐसा फल जिसमें उसके भीतर बीज नहीं पाए जाते हैं, अनावृत बीजों में, टेरिफोफाइट्स में, आवृत बीजों में या बायोफ्राइट्स की बात करेंगे। सभी बताइए। तो जिसमें बीज फल के भीतर नहीं पाए जाते हैं वे हमारे क्या कहलाते हैं? अनावृत बीजों में। जी हाँ दोस्तों, अनावृत बीजों में बीज फल के भीतर नहीं पाए जाते हैं, इनमें से अंडाणु के बाहर देखे जा सकते हैं। तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, निश्वसन के दौरान संकुचित संकुचित होने वाली जो पेशी होती है वह क्लेरिफाइड पेशी होती है, बाह्य अंतरापशुक पेशी होती है, स्केलिन पेशी होती है या ए व बी दोनों पेशी होती है। तो निश्वसन के दौरान जो है संकुचित होने वाली जो पेशी कहलाती है वह हमारी पेशी बाह्य अंतरापशुक पेशी कहलाती है। पराश्वसन या हम कह सकते हैं अंतःश्वसन वह प्रक्रिया होती है जिसमें श्वास नली के द्वारा गैस फेफड़े में जाती है और स्तनधारियों में बाह्य अंतरा परशुक पेशियों तथा मध्यपट की पेशियों के संकुचन से पसलियां ऊपर उठ जाती हैं। इससे वक्ष बढ़ जाता है तथा फेफड़े की गुहिटा का दाब वातावरणीय दाब में कम हो जाता है, जिसमें वायु का अंतर्वाय होता है जब तक कि दोनों प्रकार के दाब बराबर नहीं जाते। तो बाह्य अंतरापरशुक पेशी की बात करेंगे। मस्तिष्क में निम्नलिखित में से कौन सा रंध्र जो है उपस्थित होता है? Foramen magnum, सीस फोरमैन, फोरामेन ओवेल या फोरामेन ट्रांसवर्सेरियम की बात करेंगे। तो मस्तिष्क में जो कौन जो रंध्र आपका उपस्थित होता है फोरमैन, वह आपका कौन सा होता है? वह आपका होता है फोरमैन मैग्नम। जी हाँ, फोरमैन मैग्नम आपका उपस्थित होता है। यह शारीरिक अध्ययन के अनुसार फोरमैन मैग्नम जो होता है एक बड़ा छिद्र होता है जो कपाल की ऑक्सीपिटल अस्थि में स्थित होता है।
इसके बाद आपका इस क्लास का बीसवां प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपका प्रश्न दिया गया है कि फैसियोला हिपेटिका का आवास होता है स्वच्छ जल, लवणीय जल, उष्णकटिबंधीय महासागर या शीतोष्ण महासागर होता है। तो आप सभी लोग जानते हैं फैसियोला हिपेटिका का आवास कहाँ पर होता है, ये सभी को बताना है। या आप सभी के लिए मॉक क्वेश्चन में प्रश्न दिया जा रहा है। इस प्रश्न का उत्तर हम अगली क्लास में करेंगे। I hope आप सभी लोग समझ गए होंगे। बाकी सेवन पी एम में हमें हमारी जो है बाल विकास की क्लास शुरू हो रही है, लाइव क्लास शुरू हो रही है, जिससे आपके नए एग्जाम नए पैटर्न के अकॉर्डिंग क्लास शुरू हो रही है। तो सेवन पी एम में लाइव क्लास मत चूकेगा, अपने प्रिपरेशन को बेहतर कीजिएगा। मैं आपके साथ jaiswal sir मिलता हूँ आपकी अगली क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।